Hello welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Upstox में आप लमसम इन्वेस्टमेंट कैसे करेंगे। ठीक है, काफ़ी लोगों के कमेंट आते हैं, काफ़ी लोगों के सवाल रहते हैं कि आपके पास एक बड़ा अमाउंट है, लमसम अमाउंट है, आप उसको इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं Stock market में, वो भी Upstox के ज़रिए, तो कैसे आप Upstox Me Lumpsump Investment करेंगे वो हम आपको बताएंगे। ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं, ट्रेडिंग से पैसे कमाना चाहते हैं, Stock market से पैसे कमाना चाहते हैं, कौन सा शेयर आपको बाई करना चाहिए, कौन सा शेयर आपको बाई नहीं करना चाहिए, कहाँ पे बाई करना चाहिए, कहाँ पे सेल करना चाहिए, अगर आपको ये जानकारी चाहिए तो आप हमारा ये WhatsApp Channel फॉलो कर सकते हैं, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है, अब हम Upstox ओपन करेंगे, then आपको स्टेप का इंटरफेस शो करेगा। अब देखिए लमसम अमाउंट अगर आपको किसी भी Stock में डालना है, इन्वेस्टमेंट करना है उसमें, तो आपको सबसे पहले उसको सर्च भी कर लेना होगा। ठीक है, जैसे कि मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे कि मैं ओके टाटा का कोई शेयर ले लेता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, या फिर मैं सोच रहा हूँ डीमार्ट का शेयर। ठीक है, तो डीमार्ट का जो शेयर है, अगर मैं इसका चार्ट देखता हूँ, ओके सो इंटरनेट काफ़ी स्लो है यहाँ पे, तो देखिए चार्ट मैंने देखा यहाँ पे। अब मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे कि मैं इसमें एक लमसम अमाउंट को आ, मतलब इन्वेस्ट करना चाहता हूँ। तो सिंपल मैं बाय पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे जो आपको बाय का ऑप्शन मिलेगा आप इस पर क्लिक करिए ग्रीन कलर पे। उसके बाद आपको फर्स्ट में जो ऑप्शन मिलता है आपको रेगुलर इसको सेलेक्ट कर लेना होगा, क्वांटिटी आपको डाल लेना है। क्वांटिटी जैसे कि मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे इस शेयर की प्राइस है लगभग चार हज़ार रुपये और मैं इसके पाँच हज़ार शेयर बाई करना चाहता हूँ जिसकी कीमत है लगभग लगभग उन्नीस लाख रुपए। ठीक है, या फिर आप इसके पचास हज़ार शेयर भी बाई कर सकते, ठीक है, जिसकी कीमत होगी एक करोड़ चौरानवे लाख रुपए। अब जैसे यहाँ पे मैंने लमसम अमाउंट अपना डाल लिया, ठीक है, क्वांटिटी मैंने अपने डाल लिया। सेकंड आता है प्राइस, कि अभी इसका प्राइस चल रहा है तीन हज़ार आठ सौ पचासी रुपये, तो आप एक अमाउंट डालिए कि आप ये सोच रहे कि जब ये तीन हज़ार आठ सौ रुपये पे आएगा तो मेरी एंट्री होगी, या फिर जो भी अमाउंट, या फिर फ़िलहाल मैं इसको कर लेता हूँ मार्केट, कि अभी जो प्राइस चल रहा है मैं इसी में बाई करना चाहता हूँ, तो मैंने मार्केट प्राइस इसका डाल लिया। उसके बाद अगर मैं S L S L L N T पे क्लिक करूँगा तो इसका मतलब क्या होता है कि अभी इसका प्राइस चल रहा है तीन हज़ार आठ सौ पचासी रुपये, तो मैंने एक स्टॉप लॉस लगा लिया कि अगर ये तीन हज़ार पाँच सौ पे आता है तो मेरा स्टॉप लॉस हो जाना चाहिए। ठीक है, तो ये मैंने डाल लिया। उसके बाद मैं प्रोडक्ट पे क्लिक करके इसको कर लूँगा डिलीवरी। ठीक है, डिलीवरी पे सेलेक्ट करने के बाद में आपको स्वाइप टू बाय पे क्लिक करना होगा। स्वाइप टू बाय पे क्लिक करने के बाद आपका इस तरीके से लमसम अमाउंट इन्वेस्टमेंट हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट हो जाएगा ऑन Upstox. अब यहाँ से आपने शेयर को इन्वेस्टमेंट कर दिया, यहाँ पे अपने Stock को बाई कर लिया है लमसम अमाउंट के साथ में। अब अगर आपको उसको देखना है तो आपको सिंपल पोर्टफोलियो में क्लिक करना होगा। पोर्टफोलियो में क्लिक करने के बाद आपको होल्डिंग्स पे देखना है और यहाँ पे आपकी होल्डिंग्स में शो करेगा आपका वो शेयर, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग लमसम अमाउंट इन्वेस्ट कर सकते हैं on Upstox. So topic is cover, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।